नमस्कार दोस्तों, Spy News में आपका स्वागत है। आज लेके आए एक नया प्रोडक्ट, एक माइक। हाँ जी दोस्तों, यूट्यूबर बनने के लिए, यूट्यूब पे अपना वीडियो डालने के लिए आजकल बहुत सारे लोग अपने अलग अलग माइक्स का यूज कर रहे हैं। आपने बोया कंपनी के बहुत सारे माइक्स के वीडियोस देखे होंगे, बहुत सारे मार्केट में अलग भी माइक अवेलेबल है, जिसमें कुछ कॉलर माइक्स होते हैं, कुछ लेपल्स होते हैं, कुछ यूएसबी माइक्स होते हैं और कुछ ब्लूटूथ और वायरलेस से चलने वाले माइक होते हैं। तो दोस्तों आज हमने जो ऑर्डर किया है, जो हम आपके सामने अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, ये ahuja का MTP-20 है। ये microphone है जो आप कैमरे में भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं और आप इसे अपने मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन के अंदर भी कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों ज़रूरत क्या है एक अलग से माइक डालने की, अगर आपके कैमरे में पहले से ही एक माइक होता है तो। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप कैमरे के माइक से अगर आप अपना वीडियो रिकॉर्ड करते हो और उसको आप जब यूट्यूब पे डालते हो तो उसमें थोड़ा बैकग्राउंड का नॉइज आता है, पीछे सराउंडिंग में जितनी भी आवाज़ें आ रही है वो सारी आती हैं, तो थोड़ी सी ऑडियो क्वालिटी खराब होती है। तो दोस्तों जब भी आप अपने चैनल में अगर आप वीडियो डाल रहे हैं तो आपके पास एक अच्छा स्मार्टफोन वीडियो को कैप्चर करने के लिए आपके पास एक External Mic भी होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, सबके पास आजकल स्मार्टफोन है, एम आई के फ़ोन है, वीवो के फ़ोन है, बहुत सारे कंपनीज के फ़ोन है। उन सब में अच्छे कैमरे आते हैं, आप 1080 पिक्सल पे एच डी रिकॉर्डिंग कर सकते हो, कुछ कैमरा ऑप्शंस 4K भी देते हैं, तो आप वो भी कर सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, उनका इंटरनल माइक, इंटरनल माइक जो बना होता है वो कॉल क्वालिटी के लिए बना होता है, यानी वो कॉलिंग पर्पज के लिए बना हुआ है। तो जब आप उसमें रिकॉर्डिंग करते हो तो सराउंडिंग नॉइस आती है, तो उससे बचने के लिए आपको एक External Mic लेना पड़ेगा। तो हमने सोचा कि चलो एक मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत के हिसाब से ahuja कंपनी का एक माइक हम ऑर्डर करते हैं और हम आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं कि ये कंपनी वालों ने कैसा प्रोडक्ट बनाया है, और हम आपको इसकी साउंड क्वालिटी भी बताएंगे कि ये प्रोडक्ट कैसा है, यानी इसकी आवाज़ कैसी है, इसमें नॉइज़ कैंसिलेशन कैसा है, क्या आप इसको अपने अगले यूट्यूब वीडियो में यूज कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। हम आपको डिटेल रिव्यू भी इसके बारे में करेंगे। तो चलो दोस्तों फटाफट से हम इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैं आपको हर एक वीडियो में बताता रहता हूं, जब भी आप कोई ऑनलाइन ऑर्डर करें तो याद रखें आप अपने दोस्त से, आप अपने आ, परिवार में किसी से जब आप उसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हो तो उसका एक हल्का सा वीडियो जरूर रिकॉर्ड कर लें, चाहे उसे आपको यूट्यूब पर डालना हो चाहे नहीं डालना हो, लेकिन उससे क्या होता है थोड़ा सेफ्टी रहता है। अंदर मान लो प्रोडक्ट टूटा हुआ है, अच्छी उसमें नहीं है, तो आपको इजी रहेगा। आपको जब उसको रिटर्न डालोगे तो सेलर ज़्यादा आपसे कुछ बोल नहीं पाएगा। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, इसकी देखिए शिपमेंट डेट देखिए 18 जनवरी 2021। तो दोस्तों ये इसकी इनवॉइसिंग है, इसको हम अभी रख देते हैं। तो ये हमारा make in India Ahuja company, इसका नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा। तो ये ahuja कंपनी का आपने नाम सुना होगा। ये साउंड में जब हम, जब आप बच्चे थे, जब आप छोटे थे, या आप अभी भी इसके एम्पलीफायर्स आते हैं, माइक्स आते हैं और बड़े साउंड के अंदर, ऑडियो के अंदर काफ़ी नाम है इसका और काफ़ी अच्छे इक्विपमेंट से बनाती है। इसी वजह से हमने ये वाला ऑर्डर किया। तो दोस्तों पैकेजिंग इसकी ठीक है, थोड़ा सा ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा बुरा नहीं कह सकते। यहाँ पे इन्होंने दिया है, देखिए नेक बैंड आता है इसमें, अगर आपके कॉलर में नहीं, आपको नेक में इसको पहनना है तो इन्होंने नेक बैंड दिया बताया। एक आपको कॉलर की क्लिप दी है, कॉलर में लगा के आप इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। मोबाइल के अंदर आपका यहाँ पे 3.5 पॉइंट एम जैक के साथ ही आता है और एक आप टाइप इन के ऊपर भी इसको लगा सकते हैं। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं जहाँ पे आपको बिल्कुल आउटडोर शूट करना है तो ऐसे माइक्स आपको यूज करने चाहिए, इससे आपकी वॉइस क्वालिटी अच्छी रहेगी। जैसा कि इन्होंने बताया है, यहाँ पे microphone के अंदर भी ये क्लिप हो जाता है, उसके बाद आप DSLR में भी इसको यूज कर सकते हैं। और ये Unidirectional Microphone है दोस्तों। ये यूनिडायरेक्शनल और एक ओमनी डायरेक्शन दो तरीके के microphone मार्केट में अभी अवेलेबल है उसी प्राइस रेंज में। तो ये दोनों में फर्क क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल क्या होता है कि जो ऊपर की साइड से है, यानी एक ही डायरेक्शन से वो आपकी नॉइज लेगा, यानी आपकी जो आवाज है वो एक ही साइड से लेगा। और जो ओमनी डायरेक्शन होता है वो सारी जगहों से, जैसे आपने बोया का देखा होगा, वो ओमनी डायरेक्शन होता है, यानी वो हर हर दिशा से आपकी आवाज को लेता है। तो मेरे हिसाब से जब आप कॉलर पे इसको प्लग करते हैं तो हमेशा आप यूनिडायरेक्शनल वाला microphone को यूज कीजिए, अगर आप अकेले ही रिकॉर्ड कर रहे हैं तो। अगर आप किसी के साथ बैठ के कोई आ, कोई डिस्कशन कर रहे हैं, आप बैठ के किसी के साथ कोई कॉमेडी सीन शूट कर रहे हैं, या आप कोई गाड़ी और कार के रिव्यू जिसमें आप ओनर के साथ बात कर रहे हैं, या फिर अपने दोस्त के साथ बात कर रहे हैं, अगर फ्रेम में दो आदमी है या दो से अधिक आदमी है तो आपको ओमनी डायरेक्शन यूज करना चाहिए, क्योंकि सबके पास माइक लगाना थोड़ा सा कॉस्टली एक सॉल्यूशन हो जाता है। ये किस किस के साथ कंपेटेबल है? ये स्मार्टफोन के साथ कंपेटेबल है, कंप्यूटर में लगा सकते हो, कैमरा फोन में लगा सकते हो। ये आइडियल है इंटरव्यू के लिए और कॉन्फ्रेंसिंग के लिए। तो हमारा जो पर्पज है वो ये वाला है, इंटरव्यूइंग वाला। तो इन्होंने यहाँ पे ahuja ऑडियोज डॉट कॉम दिया, वहां पे भी जाके आप इस मॉडल की MTP-20 इसको भी आप चेक कर सकते हैं। इसका ये 3.5 एम एम का इसमें कनेक्शन आता है। उसके बाद 5 मीटर की ये केबल देता है। 5 मीटर बोले तो मोटा मोटा 20 फीट के आसपास। इसकी एमआरपी आ रही है एट सेवेंटी फाइव रुपीज़ और ये ओखला दिल्ली के अंदर ही बना है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग है वो लास्ट ईयर सितंबर की है। तो दोस्तों देखते हैं इसमें क्या दिया इन्होंने।
तो दोस्तों, इन्होंने ये एक पाउच दिया है जो कि अच्छी चीज़ है, क्योंकि microphone और जितने भी माइक होते हैं या फिर आप हेडफोन, ईयरफोन जो वायर्ड हेडफोन यूज करते हैं, उनको अगर आप अच्छे से नहीं रखोगे तो वो ख़राब हो जाते हैं। कभी उनके एक कान में आवाज़ नहीं आती, कभी दूसरे कान में आवाज़ नहीं आती। तो ये इसी वजह से आती है क्योंकि जब आप उसको बिल्कुल टैंगल करके अपनी जेब में रख लेते हैं, ऐसी कोई जगह पे रख देते हैं जहाँ पे वो उसके वायर आपस में डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, तो आपको दिक्कत आती है। तो हमेशा अपने हेडफोन को, ईयरफोन को, जो वायर्ड हेडफोन है उनको बिल्कुल सहूलियत से अच्छी तरीके से रखें ताकि वो आपके लिए ज़्यादा दिनों तक काम करें। ये थोड़ी सी प्लास्टिक पैकिंग है। यहाँ पे इन्होंने 2.5 mm जैक, ये कैमरा के लिए इन्होंने जैक दिया है। ये विंड कटर है, इसको माइक के ऊपर जब आप पहना देंगे तो जो विंड की आवाज़ है, जो हवा की आवाज़ है, वो इसको हटाता है। तो ये हमेशा यूज करें अगर आप कहीं बाहर इसको शूट कर रहे हैं तो। ये वाला इन्होंने एक कनेक्टर जैसा कुछ दिया है। इसमें क्या होता है कि आप 3.5 यहाँ पे डालेंगे तो फिर आगे से ये ऐसा बन जाता है कि आप इसको DSLR में अपने कैम कोडर में आप इसको यूज कर सकते हैं। तो ये इसका कनेक्टर है। ये देखिए, ये ऐसा है, इसको आपको ऐसे डालना है और इसको पीछे पुश कर देना है। जब ये अच्छे से कनेक्ट हो जाएगा तो इसका मतलब अभी आप इसको DSLR में यूज कर सकते हैं। इसको अगर आप हटा देंगे तो अब आप इसको अपने Laptop में और अपने स्मार्टफोन में यूज कर सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी ऑब्वियस सी बात है, ahuja है तो बिल्ड क्वालिटी के मामले में ठीक। केबल लेंथ आपको मैंने बताया पाँच मीटर की है। ठीक है दोस्तों, तो ये 3.5 mm जैक है। यहाँ पे ahuja की इन्होंने ब्रांडिंग दी है। उसके बाद ये अपना माइक है, माइक के अंदर इन्होंने कॉलर क्लिप दी है। ये आपके बहुत काम आने वाली है। आपको सिंपली इसको प्लग इन करना है अपने टी शर्ट में, अपने शर्ट में, जो भी आपने उस समय चीज़ें पहन रखी हैं उसके साथ। तो ये आपका नेक बैंड है, आप चाहें तो नेक बैंड को मेरे हिसाब से रिमूव भी कर सकते हैं। ये नेक बैंड है, इसको आप गले में पहन के माइक को आप यहाँ पे टांग सकते हैं। ये वाले ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे। ये देखिए, यहाँ पे जो ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, यहाँ पे आपको इसको एक सिरा ऐसे और जो दूसरी सिरा है उसको एक सिरा यहाँ पे, दूसरा सिरा यहाँ पे ऐसे डाल देंगे तो फिर ये आपके नेक में पहनने के लिए रेडी हो गया है। तो आप इसको ऐसे यूज कर सकते हैं। जब आपको लगता है कि आपको कॉलर माइक यूज करना है तो आप इसको यहाँ से इजीली निकाल दीजिए। काफ़ी हैंडी है ये, तो ये इजीली निकल जाएगा। मोस्टली लोग नेक में पहनना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि उसमें आपकी वायर दिखती है वीडियो में। तो ये ही वो है। तो ये हो गया आपका यूनिडायरेक्शनल। अगर आवाज़ यहाँ से आएगी तो सीधे यहीं पे सुनाई देगी। बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, काफ़ी स्टील का इन्होंने यूज़ किया है, केबल की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों आ, मैं इसका साउंड टेस्ट करता हूँ, उसके बाद पता चलेगा कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी। आप कौन सा microphone अभी यूज़ करते हैं अपने यूट्यूब वीडियोस के लिए या अपने Interviews के लिए, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि मुझे भी पता चले कि आप क्या यूज़ करते हैं, आपको लगता है कि आप इससे बेहतर यूज़ करते हैं और इसी प्राइस रेंज में, यानी ये 800 साढ़े आठ सौ के आसपास है, मुझे आठ सौ रुपये का मिला है ये। तो अगर आठ सौ रुपये की रेंज में अगर आपके पास इससे बढ़िया बढ़िया microphone अगर माइक यूज़ करते हैं आप, तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट में लिख के बताइएगा। मैं कोशिश करूंगा कि मैं भी उसे यूज़ करूं। वायर की क्वालिटी भी अच्छी है। ये गोल्ड प्लेटेड आपके पास 3.5 पॉइंट mm जैक है, ये भी एक अच्छी क्वालिटी का है। यहाँ पे भी इन्होंने गोल्ड प्लेटेड दिया है, ये भी एक अच्छी क्वालिटी का। दोस्तों जब भी आप याद रखें तो ये हमेशा गोल्ड गोल्ड प्लेटेड ही लीजिए, क्योंकि ये अच्छी कनेक्टिविटी देता है। थोड़े चीप जो आपको थोड़े सस्ते मिल जाते हैं वो यहाँ पे गोल्ड प्लेटेड नहीं होते हैं। नमस्कार दोस्तों, तो जैसे हमने आपसे प्रॉमिस किया था, हमने ये प्लग कर लिया है और जो अभी आप साउंड सुन रहे हैं ये डायरेक्टली ahuja के नए माइक के साथ आ रहा है। जो आप पहले सुन रहे थे वो कैमरे के माइक को हम यूज कर रहे थे, क्योंकि आज हम आउटडोर में नहीं है, हम इंडोर शूटिंग कर रहे हैं। तो ये वाला जो आपको साउंड सुनाई दे रहा है ये ahuja के माइक से आ रहा है। हमने भी इसको टेस्ट किया है, थोड़ा क्रिस्टल क्लियर है, Unidirectional Microphone है, तो आपको बिल्कुल माइक के ऊपर यानी एक ही साइड से आवाज़ जाएगी, तो आपको बिल्कुल कॉलर पे इसको लगा के रखना है। Thank you दोस्तों, अगर आपको आवाज़ और साउंड अच्छा लग रहा हो तो you can also order, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी इसको बाय कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपके पास जैसा कोई दूसरा microphone आप यूज कर रहे हैं उसकी क्वालिटी इससे भी अच्छी है तो आप हमें बताइएगा। ठीक है दोस्तों, आ, वीडियो देखने के लिए thank you. अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपके पास हमारे लेटेस्ट वीडियो फटाफट से आते रहें। बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।